श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी को पता ही है कि सावन का पावन महीना चल रहा है और सनातन धर्म में भगवान विष्णु की उपासना के लिए एकादशी व्रत को सबसे उत्तम माना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जो व्यक्ति एकादशी व्रत का पालन करता है उन्हें सुख, समृद्धि और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। वैदिक पंचांग के अनुसार श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि के दिन कामिका एकादशी व्रत का पालन किया जाता है।
एक
मान्यता है कि जो व्यक्ति इस व्रत का पालन करता है उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती है।
है।
ऐसे में आइए जानते हैं कब है कामिका एकादशी व्रत, शुभ मुहूर्त और पूजा विधि। तो चलिए आपको बताते हैं कि कामिका एकादशी का तिथि क्या है।
थी। वैदिक
पंचांग के अनुसार श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि 30 जुलाई शाम चार बज के चौवालीस मिनट पर शुरू हो रही है और इस तिथि का समापन 31 जुलाई दोपहर तीन बजकर पचपन मिनट पर होगा। उदया तिथि के अनुसार कामिका एकादशी व्रत का पालन 31 जुलाई दिन बुधवार किया जाएगा। वहीं एकादशी व्रत का पारण एक अगस्त को सुबह पाँच बजकर पैंतालीस मिनट से सुबह आठ बजकर चौबीस मिनट के बीच किया जाएगा। तो चलिए अब हम आपको बताने वाले हैं कामिका एकादशी का महत्व। शास्त्रों में एकादशी व्रत के महत्व को विस्तार से बताया गया है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जो व्यक्ति विधि विधान से एकादशी व्रत का पालन करता है उनके समस्त पाप मिट जाते हैं और दुखों से छुटकारा मिलता है। कामिका एकादशी व्रत के लिए कहा गया है कि इस व्रत का पालन करने से व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। तो आपको बताने वाले हैं एकादशी का व्रत पूजा विधि। एकादशी व्रत के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान ध्यान करने के बाद भगवान विष्णु का स्मरण करें और पूजा स्थल पर हाथ में जल लेकर व्रत का संकल्प लें। इसके बाद घी का दीपक जलाएं और एक चौकी पर भगवान विष्णु की प्रतिमा या तस्वीर स्थापित करें। इसके बाद पंचामृत से भगवान विष्णु का अभिषेक करें। गंध, पुष्प, धूप, दीप इत्यादि से उनकी विधि विधान से पूजा करें। पूजा के दौरान मंत्र और स्तोत्र का पाठ करें। अंत में भगवान विष्णु की आरती के साथ पूजा संपन्न करें।
वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें।